नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे mid cap IT company Coforge के fundamentals, valuation, share holding pattern, stock chart देखेंगे लॉन्ग टर्म का और जानेंगे कंपनी की Bonus Shares, स्टॉक स्प्लिट और Dividend History के बारे में और अंत में जानेंगे कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ पोटेंशियल के बारे में। तो सबसे पहले थोड़ा सा कंपनी के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। Coforge was founded in 1981, named NIIT Limited, and Coforge is a global digital services and solution provider now. And Coforge leads with this product engineering approach and leverages cloud, data integration and automation technologies to transform client businesses into intelligent, high-growth enterprises. And Coforge has a presence in 21 countries with 25 delivery centers across 9 countries. जानते हैं कंपनी की प्रेजेंट वैल्यूएशन। कंपनी का मार्केट कैप है लगभग 32,500 करोड़ का, पी रेशियो है 62 की। कंपनी के पास कैश रिजर्व्स एंड सरप्लस है लगभग 1,693 करोड़ के और डेट है लगभग जीरो का। तो ये कंपनी बिलोंग करती है मिड कैप कैटेगरी के आसपास की। और अगर हम कंपनी का पीयर्स कंपैरिजन देखें तो आप इस टेबल में देख सकते हो नंबर 11 पर, सीरियल नंबर 11 पर है Coforge Limited मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। और ये है कोफोर्ज का रेवेन्यू और net profit growth bar chart पिछले 5 साल का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी का रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट हर साल कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहा है किस तरह से। अब जान लेते हैं कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न। कंपनी के प्रमोटर्स के पास है 55.73% शेयर होल्डिंग, एफपीआई के पास है 19.42%, डीआईआई के पास है 14.93% और अदर्स के पास है 9.92% शेयर होल्डिंग। और ये है कंपनी की Bonus Shares History. कंपनी ने अब तक एक बार Bonus Shares दिए हैं 2007 में वन इज टू टू की रेशो में। और ये है कोफोर्ज का स्टॉक प्राइस चार्ट साल 2005 से लेकर अब तक का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी के स्टॉक प्राइसेस साल 2014 के बाद कंसिस्टेंटली हर साल ग्रो कर रहे हैं और पिछले एक साल में कंपनी के स्टॉक प्राइसेस में तेजी से उछाल आया है। और अगर हम नंबर्स की बात करें तो पिछले 10 साल में कंपनी की सेल्स ग्रोथ रही है 14%, प्रॉफिट ग्रोथ रही है 10% और स्टॉक प्राइसेस में ग्रोथ हुई है 39% सीएजीआर के हिसाब से। और अगर हम कोफोर्ज के स्टॉक के रिटर्न्स की बात करें तो अगर किसी रिटेल इन्वेस्टर ने लगभग 10 साल पहले साल 2011 में कंपनी के 100 शेयर्स में इन्वेस्टमेंट की थी तो उस समय 100 शेयर्स लेने के लिए इन्वेस्ट हुए थे केवल 20,000 रुपीज़ और प्रेजेंट में उन 100 शेयर्स की मार्केट वैल्यू है लगभग 5,40,000 रुपीज़ अगर हम स्टॉक की 50 डे मूविंग एवरेज के हिसाब से कैलकुलेट करें तो।
और इसके साथ साथ उस रिटेल इन्वेस्टर को कंपनी से अब तक लगभग पंद्रह हज़ार रुपये डिविडेंड भी मिल चुका है 2011 से लेकर अब तक का। और इस टेबल में आप कंपनी का हर साल का पर शेयर डिविडेंड देख सकते हो साल 2011 से लेकर अब तक का। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कि कोफोर्ज एक मिड कैप IT company है, कंपनी की बैलेंस शीट बहुत स्ट्रॉन्ग है और जैसा कि हम सब जानते हैं कि IT sector बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है, बूम कर रहा है और इन सारे के सारे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स के दम पर ये मिड कैप IT company का स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत ही अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अपनी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी नहीं किया है तो। धन्यवाद। जय हिंद।